सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और उस नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर दीजिए ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाए नमस्कार दोस्तो स्वावत है आप सबका एक और नए वीडियो में दोस्तो भारत ने अपना टेस्ट का स्कॉर्ड जारी कर दिया है सिरलंका के अगेंस जो की होने वाली है नूजिलैंड सीरीज के बाद और भारत ने आज ही अपना नुजिलेंड के अगेंस T20 का स्कॉर्ड भी जारी कर दिया है अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो हमारे चैनल पर आके आप वीडियो को देख सकते है लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिया अगरे सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए तो दोस्तों अब बात करते है भारत के टेस्ट के स्कौर्ड की जो कि उन्होंने जारी किया है सिलंका के अगेंस्ट जो कि होने वाला है इस न्यूजिलेंड की सीरीज के बाद तो स्कौर्ड ये है विराट कुली कैप्टन, केयल राहूल, मुगली विजे, सिकर धवन, अजिंक्या राने, चितेश्वर पुजारा, रोहिष सर्मा, रिदिमान सहा, रवीचंदन अश्विन, रभिंद्रे जडेजा, पुल्दीप यादो, भार्दीक पांडिया, मौमर सामी, उमेश यादो, हुबनेश्वर कुमार और इशान सर्मा, उस्तों ये जो टेस्ट का स्कॉर्ड है, इसको देख के लगता है, काफी सैटल और बैलेंस स्कॉर्ड है, जहां पर रविंद्रे जडेजा और रवी चंदन अस्विन, जो की ये दो प्लेयर जो है, वन डे टीम से लगातार बाहर ह आइए और उनको जो है, टेस्ट मैश में मौका मिला है और ये काफी अच्छी बात है, ओवर ओल दुस्तों यह जो टीम है, यहां पर उनको वन डे से द्रवाश किया था तो रोश्तो आपको का लगता है टीम कैसी है नीचे बताई हमें कमेंट करके और ऐसी लेटेस क्रिकेट अपडेट के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कात रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए